दुनिया के अधिकतर लोग खुद के कामयाब ना होने की वजह जीवन में संसाधनों की कमी को बताते हैं। उनका मानना होता है कि अगर उन्हें सारी सुख सुविधाएं मिलती तो वो जीवन में कुछ बेहतर कर सकते थे। वहीं कम ही सही मगर ऐसे लोग भी हैं दुनिया में जो कभी भी कमियों के बारे में नहीं सोचते। उनकी सोच सिर्फ सफल होना होती है। वे मेहनत करते हैं और सफलता पा लेते हैं। Railway Station पर कुली रह चुके केरल के श्रीनाथ भी एक ऐसा ही उदाहरण हैं। सिविल सेवा की परीक्षा यानी UPSC एक चक्रव्यूह की ताह है तो श्रीनाथ वो अभिमन्यु हैं जो बिना किसी की मदद के न केवल इस चक्रव्यूह में घुसे बल्कि इसे पास भी किया। एक तरफ जहां हर साल लाखों लोग इस कठिन परीक्षा को पास करने के एक से बढ़कर एक कोचिंग इंस्टिट्यूट का सहारा लेते हैं, वहीं केरल के श्रीनाथ ने इस कठिन परीक्षा को बिना किसी कोचिंग के ही पास कर लिया था। इससे भी बड़ी बात यह है कि श्रीनाथ ने जब इस कठिन परीक्षा की तैयारी शुरू की तब वह Railway Station पर कुली का काम करते थे। पहले केरल पब्लिक सर्विस कमीशन और फिर UPSC में कामयाबी पाने वाले श्रीनाथ मुन्नार के मूल निवासी हैं। आर्थिक रूप से कमजोर परिवार में जन्मे श्रीनाथ ने अपना परिवार चलाने के लिए एर्नाकुलम स्टेशन पर कुली का काम किया। परिवार के इकलौते कमाऊ श्रीनाथ ने साल 2018 में ये फैसला लिया कि वह कड़ी मेहनत करके कोई बड़ा पद पाएंगे जिससे कि उनकी आय बढ़े और वह अपनी बेटी का भविष्य उज्जवल बना सकें। इसके बाद उन्होंने सिविल सेवा परीक्षा देने का मन बनाया, लेकिन उनकी आर्थिक कमजोरी उनके राह का सबसे बड़ा रोड़ा बनकर खड़ी थी। श्रीनाथ कोचिंग सेंटर की फीस नहीं दे सकते थे और उनके मन में यही बात थी कि बिना कोचिंग सेंटर के वह इस कठिन परीक्षा को पास ना कर पाएंगे। यही वजह रही कि उन्होंने केपीएससी की तैयारी करनी शुरू कर दी। उनके इस कठिन राह को आसान बनाया Railway Station पर लगे Free Wifi ने। उन्होंने इसी वाईफाई से अपने स्मार्टफोन पर पढ़ाई शुरू कर दी। ये Free Wifi उनके लिए किसी वरदान से कम नहीं था। वो यहाँ Coolie का काम करते और समय मिलते ही ऑनलाइन लेक्चर सुनने लगते। अपनी इस लगन और मेहनत के दम पर श्रीनाथ ने केपीएससी में सफलता हासिल कर ली। यहाँ से उनके मन में ये विश्वास आ गया कि वह इसी तरह Free Wifi की मदद से UPSC की परीक्षा भी पास कर सकते हैं।
फिर क्या था, श्रीनाथ ने स्टेशन पर लगे वाईफाई की मदद से तैयारी करनी शुरू की। हालांकि बिना किसी कोचिंग के ये इतना आसान नहीं था। तभी तो श्रीनाथ के हाथ पहले तीन प्रयास में असफलता लगी, लेकिन वह हिम्मत नहीं हारे और नतीजा ये रहा कि उन्होंने अपने चौथे प्रयास में इस कठिन परीक्षा को पास कर लिया। श्रीनाथ ने आईएएस बनकर उन लाखों छात्रों के लिए एक मिसाल कायम कर दी है जो सोचते हैं कि गरीबी उन्हें आगे नहीं बढ़ने देगी। श्रीनाथ ने दुनिया को बताया कि अगर आप चाह दें तो हर परिस्थिति में रास्ता खोजकर सफलता की तरफ बढ़ा जा सकता है।